हेलो स्टूडेंट, मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। तो यहां पर मैं Ranchi University में addmission से रिलेटेड अपडेट लेकर आ चुका हूं। तो यहां पर देख सकते हैं आप क्लियरली कि यहां पर क्या मेंशन किया गया है। यहां पर मेंशन किया गया है कि जो नामांकन का पहला सूची आएगा वो 3 जनवरी को आएगा, ठीक है। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि merit list 3 जनवरी को आने वाला है न्यूज़पेपर के अनुसार। तो ये तो आपको इम्पोर्टेंट नोटिस मिल ही गया। उसके बाद हम देखेंगे कि किस विषय में कितना cut off जा सकता है। जितना जिस विषय में एप्लीकेशन आया है उसी के अनुसार cut off जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कॉमर्स वाले स्टूडेंट के लिए डिफ़िकल्टी है क्योंकि उनके लिए सबसे ज़्यादा आवेदन आया है, सात सौ चौरासी लोगों ने आवेदन किया है, तो उनका cut off काफ़ी हाई जाएगा, ठीक है। वहीं पे आप देख सकते हैं होम साइंस के स्टूडेंट को टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 7 लोगों ने एप्लीकेशन दिया है, सबका addmission होगा। बंगाल लैंग्वेज के लिए भी 17 स्टूडेंट ने आवेदन दिया है, सबका addmission होगा, ठीक है। तो ये जो डिटेल है वो आप देख सकते हैं। बाकी दूसरा विषय का भी हम देखेंगे। दूसरा विषय का यहाँ पर आप देख सकते हैं। दूसरा यहाँ पे क्या है कि फिजिक्स में 400 बच्चों ने एप्लीकेशन दिया है, 400 विद्यार्थियों ने फिजिक्स में एप्लीकेशन दिया है, यानी कि यहाँ पर भी दिक्कत होगा क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा 200 सीट हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ाया जा सकता। तो आप 150 स्टूडेंट का उम्मीद रखिए कि addmission होगा, उससे ज़्यादा का नहीं होगा। तो यहाँ पर भी दिक्कत आ सकता है बच्चों को। उसके अलावा ज्योग्राफी में देख सकते हैं 410 लोगों ने एप्लीकेशन दिया है, तो ज्योग्राफी वाले बच्चों को भी दिक्कत होगा, cut off हाई जाने का चांस है क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा 120 या 150 स्टूडेंट का addmission ले सकते हैं यूनिवर्सिटी, उससे ज़्यादा नहीं लेगी। मैथ में भी ज़्यादा cut off जा सकता है, 420 एप्लीकेशन आया है। केमिस्ट्री में इस बार बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन आ गया है, इतना एप्लीकेशन कभी नहीं आया था केमिस्ट्री में, दो सौ अड़सठ एप्लीकेशन आया है। इसका मतलब है इस बार केमिस्ट्री का भी merit list आएगा। तो आपको ध्यान देना है कि इस बार केमिस्ट्री का भी merit list आएगा, पहले नहीं आया था। उसके बाद हिस्ट्री में 211 स्टूडेंट का एप्लीकेशन आया है, यानी कि cut off जाएगा लेकिन ज़्यादा नहीं जाएगा, आराम से addmission हो जाएगा। जिसका बहुत ही ख़राब मार्क्स है उसी का नहीं हो पाएगा। हिंदी में 204 एप्लीकेशन आया है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या cut off जाएगा। हो सकता है कि 150 बच्चों का या 120 का addmission ले तो ऑलमोस्ट सबका हो ही जाएगा addmission, पचास साठ बच्चे बच जाएंगे।
और यदि मन किया तो 200 बच्चों का भी एडमिशन लिया जा सकता है। इसमें यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है और डिपार्टमेंट पर। इकोनॉमिक्स का बात करते हैं तो 212 एप्लीकेशन आया है। अब देखिए cut off list, merit list कितना जारी किया जाता है किसका, और किस विभाग में कितना सीट अलॉट किया जाता है और कितना बच्चों का एडमिशन लिया जाता है। सबसे इम्पोर्टेंट जो मेरे ग्रुप के लोग हैं, जियोलॉजी का एक सौ पंचानवे आवेदन आया, बहुत कम आवेदन आया है। खुशी का बात है आप लोगों के लिए कि काफ़ी कम आवेदन आया है, एक सौ पंचानवे है। यदि यूनिवर्सिटी चाहे तो 160 बच्चों का एडमिशन वो ले सकती है, आराम से 160 बच्चों का एडमिशन ले सकती है वो, तो बहुत अच्छा होगा। बाकी आप देखिए कि कितना बच्चों का एडमिशन लिया जाता है। कट ऑफ लिस्ट का 3 जनवरी तक इंतजार करिए। यही जानकारी आपको आप लोगों के साथ शेयर करना था। Thank you, signing off. Like कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।